मुख्य मंतरी शिवरा सिंग चोहन केबिनेट मंतरियों के साथ मंगलवर शाम करीब आठ बजे लव जिहाद और आतंगवात पर बनी फिल्म दे केरला स्टोरी देखने पहुँचे बोपाल के अशोका लेक्प्यू केमपस में बने ओपन थेटर में सीम ने मंतरियों के साथ फिल्म देखी सीम चोहन की पत्नी साधना सिंग और अन्य मंतरियों के परिजन भी साथ थे एस वरान दे केरला स्टोरी की अभीनेटरी अधाशरमा और प्रोडियूसर डारेक्टर रिपुल शा भी मुझँद रहे मुख्यमंत्रे ने कहा The Kerala Story की पूरी टीम के साथ में अपनी टीम को लेकर फिल्म देखने आया हूँ इस फिल्म को सभी को देखना चाहिए जूटे प्रेम की जाल में फसकर हमारी बेटियां अंधिरी दुनिया में पहुँच जाती है जिससे उनकी जिन्दगी नर्क बन जाती है देश विरोधी करत्यों में उन्हें फसाद्या जाता है यह बहुत उदेश पूर्ण फिल्म है The Kerala Story को देखने के लिए ग्रह मंत्री डॉक्टर नरुत्म मिश्रा नगरी प्रशासन मंत्री भुपेदर सिंग चिकिस्ता शिक्षा मंत्री विश्वा सारंग आदिप मुझूद थे इस फिल्म के माध्यम से समाच को जगाने की जरुवत है कॉंग्रेस और वामबंति दलों के लोग जो एसी समस्याओं के पीछे हैं वो लगातर फिल्म का विरोध कर रहे हैं यह विरोध इस बात को इंगित करता है कि यही देश में आतंगवाद और हमारी संस्क्रति को मिटाने का श्यद्यनत्र होता है तो उसके पीछे निश्चित रुप से कॉंग्रेस और वामदली है इसी के साथ बने रहे हैं राजनामा टीवी के साथ दाने बाद